जी, नमश्कार आदाव, Freedom Express में आपका स्वागत है और मैं हूँ रविंदर कुमार और आज हमारे साथ हात्रस रेप कांड मामले पर हमारे साथ योगीता ब्याना जी हैं, योगीता ब्याना जी समाज सेविका हैं, इसके साथ वो परी जो और्गनाइजेशन है, उसकी भी चेय मरिया जी भी मौजूद है, अनिल जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है, और योगीता जी, आपका भी Freedom Express में बहुत-बहुत स्वागत है, मैं पहला सवाल, योगीता जी, आप से करना चाहूंगा, हात्रस रेप कांड को लेकर के जो नई जो खबर जो अब देखने को म कि मिल रही है, वो यह मिल रही है, कि वो कॉल डिटेल उस पीलिता की और उस लड़के की, Sandeep गैलूत यूड़का है, उसके बीच यह कॉल डिटेल एक सामने आ रही है, और हैरानी की बात ये है कि, मैं आप से ये जानना चाँँगा, कि कॉल डिटेल ऐसे मामले में, क्या पुलिस या और्गनाइजेशन ले सकती है इसके बाद एक और मैं आप से गंभी सब्सक्राइब पूछूँगा यह पुझे नहीं पता यह मैटर ओफ इंवस्टिकेशन है और इक यह बहुत बहुत दुखी करता है यह सब मानलीजी पेड़ता जाती थी मानलीजी पेड़ता का प्रेम प्रसंगी था उससे वो जो मर गई है उसके साद जो बरबरता हुई है रेव को लोग सवाल कर रहे है रेव को सवाल से पर मर्डर को कोई उठाई नहीं रहा है उसकी हडियां तूटी है उसकी हालात को हमें तिख रहते है वो वीडियो में उसको कोई सवाल नहीं करें कि उसके सब बरबरता हुई है वो चैवो जानती होगी, हो सकता बात भी करती हो, तो तो ड़स नॉट कवर दो गलत, एक सही नहीं कर सकते हैं न, चीजों को, तो मेरा उससे उपर का सवाल है, कि एक लड़की मरी है, एक लड़की का मुड़र हुआ, एक लड़की के साथ शारिडी प्रतार्ना हुई है, अगो छोच जो करते हुए वो बोल गई है कि मिरे साथ हुआ, तो मानना चाहिए न, आपने कानून क्यों बनाए फिर ऐसे, आपकी कानून तो कहते हैं कि जो डाइन क्लेरेशन है, उसको मानना जाएगा, और अभी आप अरू पर पीडित परिवार पे सवाल उठाने लग गए है, जी, जी, अनील जी, अब मैं आपसे सवाल करना चाहूँगा कि इस मामले में जब ये कॉल डिटेल निकानने की बात आई है, तो क्या ये पीडिता के साथ अन्य नहीं है, एक तरह से ये तो ऐसे दिखाए दे रहा है कि पीडिता का ये एकदम से चरित्र हनन ही की कोशिश की जारी है, और पूरे मामले को भटकाने की कोशिश की जारी है, देखे, मैं पहली बात तो ये का बताओं आपको, कि ये कोई नई बात नहीं है, अगर भारी देवी का कांड हम याद करें, रजस्तान में, और ये नब्बे के आसपास घटना हुई, और उससे पहले भी, भार्ची समाज में जो भी ऐसी घटनाए हुई है, एक तो आम तोर पर जो महिलाओं के बारे में ये बात प्रचारित की जाती है, और ये इस्टेबलिस करने की कोशिश की जाती है, कि समाज का जो ढाचा है, बहुत ही इन्नुसेंट है, बहुत ही ठीक ठाक है, और जो ये लड़किया हैं, महिलाएं हैं, वही दरसल उनमें दिक्कत होती है, और वही चरित्रहीन होती है, वही अपने दायरे को नहीं समझ पाती है, ये बहुत पुरानी बात है, इसलिए मैं ये जो हातरस की घटना में जो कुछ भी कहा जा रहा है, यानि कि हातरस की घटना को धुला देने के ल अब मैं एक बड़ा सवाल जो हमारे सामने है और वो बड़ा सवाल ये है कि क्या सरकार जो हमारी होती है वो क्या पीडिता की बिरोधी होती है जो पीडित होते है क्या victim होते हैं, क्या उसकी वो बिरोधी होती है अब अगर ये message बन रहा है और ये बनाने की कोशी सो रही है तो मुझे लगता है कि ये समाज के लिए सबसे ज़्यादा चिंता जनब बात आप ये देखिए कि अभी जितने भी तरह के जिस दिन से 14 तारीक यानि 14 सेप्टेंबर की ये घटना है और उसके बाद से आज जब हम बात कर रहे हैं तो आज ये करिब तीन हपते गुजर चुके हैं और तीन हपते में सरकार की जो पूरी भूमिका है, मीडिया की जो पूरी भूमिका है ये हमारे सामने है, इसमें कोई बात छिपी हुई नहीं है वहां का जो प्रशासन है, वो सरकार का ही परतिद्र करता है और उसका भी जो पूरा बैभार रहा है, उसकी जो कोसिस रही है, वो हमारे सामने है मैं ये कह रहा हूđ कि ये जो भी अभी जो भी अख़बार में टेलिवीजन में जो जो डिरीफिंग दी जा रही है वो डिरीफिंग तरह सल इस पूरे जो एक वातवरन बना है समाज लिए इस तरह की घटनाओं के खिलाफ जो वातवरन बना है और इसकी जो राजनितिक जो संड़क्षण है उसके खिलाफ जो एक महौल बना है उसको डाइवाट करने के लिए अभी रोज वर रोज कुछ ना कुछ नई बात आएगी और वो कोशिश होगी क्योंकि मैं आप से एक और सवाल पर आऊंगा योगिता जी अगर हम अगर इस पूरे मामले को देखें जैसे अनिल साब ने भी बताया कि पूरी तरह से डाइवर्ट करने की कोशिश इस मामले में की जा रही है आप हात्रस पिछले दिनों हात्रस भी गई आप इस पूरे मामले की अगर संजीदगी को देखें तो इसमें ऐसा कोई भी पेच नहीं है जिस पर ये सवाल खड़ा होता हो कि पीडिता के साथ ये घटना नहीं घटी मुझे तो नाम लेते हुए भी शर्म आती है लेकिन ये घटना हमारे समाज में घटी है आप इस मामले को किस तरीके से देखते हैं क्योंकि ये सीधा सीधा character assassination है, हम ये देख रहे हैं कि ये कोशिश की जा रही है कि लड़की लड़के से बात करती थी, उसकी call detail निकल आई, क्या लड़की का बात करना इस बात की तस्दीक करता है कि उसका murder हो जाना चाहिए, या ये तस्दीक करता है कि अगर लड़की अगर लड़के के साथ अगर भूम भी रही है, तो क्या उसका murder कर देना चाहिए? मुझे तो मतलब मेरे पास शब्द नहीं है, मतलब और specially mainstream media इसको बुना रहा है, कल भी मैं हात्रस में थी, और मैं आपको बता नहीं सकती हूँ पीडिता के परिवार को वो कॉल डीटेल जब निकली उसको ले के एक बड़ा चैनल है, बहुत बड़ा चैनल है, मेरा मन किया मैं उस अपकी पिटाई कर दो, सची आपकी चैनल पर बोल रही हूँ है, उसने पीडिता के परिवार को तो जो खड़ी खड़ी सुनाए के चैनल पर यह देखी आपकी बेटी बात टेती है, यह देखी है, आपको शरम नहीं आती है आपने जूटबर रही है अलो, मुझे रोणा आ रहा था, मेरी को समझ नहीं आ रहा था कि ऐसे भी हमारे समाज में ऐसे जनलिस्ट भी हैं और सच जने अभी कितनी अच्छी बात बोली कि भवरी ये कोई नहीं बात तो नहीं है पर एक जनलिस्स से एक्सपेक्टिग नहीं था और सारे चैनल सुबह से यही दिखा रहे हैं मुझे नहीं सबन जाता है यह जिंड़ा कि हमेला देश रहने लाए कोtin हैं बात देता की कि नहीं यही देश रहने लाए कि नहीं और सर्थ जाता है लुष, वारे कि करा झालिस्ट है और जो यह जाता सुम्त उष्सान हुई और आभरी यही दिखो सिता माता की बात करते हैं इंट हैं मैं। मतलब Sita Madha को तो आपने छोड़ानी और फिर आप्राम नने चलें मतलब बात करती थी तो मार दो मतलब क्या है यह मतलब तीख है, जिस्टिफाइड है फिर मर गे तो ठीक है कोई बात नी क्योंकि वो लड़के से बात करती थी तो मर जाना ठीक है तो ऐसे देश में मैं रह रहे हूं, मुझे बहुत शरम लगती है, मतलब I can't tell you what I am feeling right now आप हातरस में थी, तूरी इंविस्टिगेशन को आप करीब से देख रही है तो इंविस्टिगेशन के पहलू से मैं आप से जानना चाहरा हूं कि इस केस को क्या डाइवर्ट करने की कोशिश की जा रही है नहीं, केस को डाइवर्ट नहीं, अटेंशन को डाइवर्ट करने की कोशिश की जा रही है देखिये, मुर्ख, राजा, मुर्ख, जनता जनता भी मुर्ख है बिलकुल मैं बोलूगी खुलिकर आपके चैनल पर जो दिखाया दारा मुझे से सुबह से कि मुझे कल से इतनी कॉल्स आरी है तेखो जिसके लिए तुम लड़ रही थी वो तो खुदी कारेक्टर लेस निकली मुझे तो जनता इसलिए हमारे देष मे रह जानिवारे जनता बर्फ के नहीं तो तो कि अपकर आप को जनता मुर्क है वोई बड़ी बात भी है कल को मुझे उठा के लिए जाए ही लोग कैसे हैं ही लोग पूरा मुद्दा ही दवा देना है यह आप कवर अब तो छोड़ दीजे कि बुरे मुद्दे को एक रिवर्स खेलने की तेरी है वह स्मार्ट मुवे सरकार का हूं यह पता है कि मुर्क इस पार्ष बात लुक जब बता है पत्रगर उनको बहुत ग्रेडर कर लगूरी तो लग़िए यह टॉट कर दें मुझे बहुत लग़ा था सवाल करने नहीं तो ज़ी बहुँत कर देंश्वार थे मुझे तुछा अर्मत बमजे बढ़ दुख लगा और मैंने बस बैठक ताप की तरफ आना चाहूंगा अनील जी इस पूरे मामले में जैसे मीडिया ट्राइल चल रहा है और मीडिया इस मामले में अपनी राए लोगों के सामने रख रहा है तो ऐसे ही मामलों में क्या जो जब ये घटना ऐसी घटना है दलित आदिवासी या मुस्लिमों के साथ ये तो इसका क्या मकसद होता है और ये क्यों की आ जाता है दरसाल अभी बहुत बड़ा सवाल एक है और मैं थोड़ा दुखि होता हूँ जब panel में discussion होता है, हम तक्णिकी बातों पर, यहानि कि उसके जो तक्णिकी पाहलू होते हैं, उस पर हम जादा बात्चित करते हैं। हम लोग बात्चित करने लगते हैं परिवार पर, हम लोग पात्चीत करने लगते हैं बेक्टी पर मैं कहता हूँ कि यह घटना और इस तरह की घटना यह परिवार का मसला और केवल भिक्टिम का मसला है यह नहीं है आप जो पीडित है और यह जो पीडिता है और जो परिवार है आप तरहसल जब उसमें फोकस करते हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि आप पूरे मुद्दे को पूरे मुद्दे को आप डाइव हट करने की कोशिस करते हैं इसको रिडियूस करना कहते हैं कि डे टू डे इसको रिडियूस कर दिया जाए जबकि ये सवाल, मीडिया के लिए भी और सरकार के लिए भी, ये सवाल समाज को address करना है, इस सवाल में समाज खड़ा है, समाज कट घरे में है, आप ये सोचिए कि हम बलतकारियों के पक्ष में परदर्सन करने लगे हैं, क्योंकि हमने जो पिडित होते हैं, जो बलतकार के सि कार होते हैं उनको हमने रिड्यूस कर दिया बैक्ती में बैक्ती की जाती में बैक्ती के धन में जबकि जब हम बलतकार की बात करते हैं हत्या की बात करते हैं तो हम एक समाजिक जो एक धाचा बना हुआ है बलतकार की संस्कृती का और हत्या की संस्कृती का हम उस पर बात कर र राजनीती जो है, राजनीती विचारधारा जो होती है, धरसल वो उसका कामी यही होता है, कि अपने को कैसे वो मजबूती से बनाए रख सके, और इसमें वही हो रहा है। इस पूरे परकरण में भी यही हो रहा है कि जो इसू जो मतलब जो बाती इस घटना के बहाने उठती और जो एक पॉलिटिकल आइडिलोजी पे जो सवाल खड़े होते उन सवालों को कैसे हम इससे ढग दें मैं करता हूँ कि क्यों आज की तारीक में ही सबसे ज़्यादा घटनाएं दलीतों और महिलाओं के खिलाफ हो रही है क्या यह महज एक गाउं में होने वाली घटना है क्या यह महज एक किसी राजी में होने वाली घटना है यह पूरा मामला आखिर में है क्या आखिर में कोई ए बीतर से ऐसा कौन सा मैसेज जाता है वो किस भासा में मैसेज देता है कि समाज में जो आकरमग करने वाले लोग हैं वो और ज्यादा आकरमग हो जाते हैं मुझे लगता है कि यह सारी गंभीर बाते हैं लेकिन जो आंदोलन में जो लोग है और इस तरह की घटनाओं में जो लो हम किसको रिस्पॉंड करने लगते हैं, हर आठ घंटे पर एक नए तरह की बात सामने आ जाती है, और हमारी सारी एनर्जी और सारी हमारी जो च्छमता है, उसके जवाब देने में लग जाती है, मैं कहता हूं, इसकी जरुवत क्या है, इसकी जरुवत नहीं है, हम को जो बिरोध कर रहे हैं, उस पर इस समय, इस समय सबसे बड़ा चैलेंज उनके सामने ये होता है, कि जो इसके भीतर जो आइडलोचकल सवाल, एक विचारधारात्मक जो सवाल इससे जुड़े हुए हैं, उन पर लगातार हमले करें, उससे लगातार कट घरे में काड़ा करें. एक बार फिर आउंगा, एक अंतिम सवाल आप से लोगा और एक अंतिम सवाल मैं योगीता जी से लेना चाता हूँ. योगीता जी, NCRB, जो National Crime Record Bureau है, उसकी रिपोर्ट है कि जो 90 परसेंट जो रेप के जो मामले होते हैं, वो आसपास के जान पहचान के लोग भी करते हैं. बाबजूद इसके हिंदुस्तान में, जो भारत में रेप के मामले लगातार बड़े हैं, और अगर इसले दो साल की बात करें, तो उसमें इस आंखडे में इजाफा हुआ है. तो आप इसे किस नजर से देखती हैं? कि बिल्कुल ठीक है, ये बात तो है कि 90% जो केसे हैं घर की चार्जिवारी के अंदर होते हैं, यही तो मामल हमें चेंज करना है, मैं तो कह दे हूँ जाए घरों तक पहुचिए, ये सजेशन में पैरी सरकारों को भी दिया था, आभी भी देती हूँ, ऐसा नहीं है, रुक कट आफ देटाए को जाने करिंगे तो कि खर्टाया दे शायता है, ये अंदर ढाने करेंज styles जाते हैं, वोट से चारों, जाते हैं आठेंज बात करेंगे अपके साथ कुछ घ नए, ये तक पहुचिए, विक्तिम तक पहुचिए न पहुचिए, ये विक्तिम तक पहुचि अगर वो दलित है तो उसके साथ पूरा नयाए नहीं होगा? जी मैं तो कहता हूँ कि दलित को दलित होना अपराध है इस समाज ब्यवस्था में और राजनिती के लिए वो एक मुहरा है उससे खेलने का खेलने का एक तरह से साधन है उसकी उस समाज ब्यवस्था में उसकी समानता हासिल हो उसको सौतनता हासिल हो ये साधन पूरी राजनिती में जो राजनिती का जो अदेस है वो इसमें सामिल नहीं है ये तो बात मैं बिल्कुल साथ तोर पे कहूंगा मैं जो बात यहां जरूर एक बात कहना चाहूंगा कि ये दरसल जो समाज में जो लोग समाज को बनाना चाहते हैं समाज को आगे भविस उसका देख रहे हैं उनको थोड़ा गंभीरता से इस पूरे मसले पर सोचना चाहिए और इस पर अपनी बात को कैसे हम अपनी एक कल्चर एक संस्कृती के तोर पर कैसे हम विक्सित करें इसकी योजना में लगना चाहिए देखिए सरकार तो जो होती है हर चीज को सलेंत में ही देखती है हर चीज को वो सलेंत में देखती है हमारा समाज तो बहुत ही साथ सुत्रा हमारा समाज तो बिलकुल ही सुध है हमारा समाज तो बिलकुल ही इतना पवित्र है जिसका हिसाब नहीं हिसाब सब बाहर से लोग आके करते हैं सब और ये एक जो मैं बारवर कह रहा हूँ कि एक विचाढ़धारा का एक इस्टुमेंट है कि वो कैसे बाहर के नाम पर बाहर के नाम पर अंदर समाज के भीतर आकर्मन की एक प्रिष्ट भूमी तयार करता है ये एक राजनितिक प्रारास से जुड़ा हुआ मसला है और मैं यह समझता हूं कि इसमें भी कोई नई बात नहीं है यह अंतराश्टिय साजिस है यह अंतराश्टिय सड़यंत रहा है फिर अगेन वही कि हम लोग उसी को रिस्पॉंड करने लगते हैं और फिर हम लोग उसी का जबाब देने में लग गए हैं तो तो रोद नहीं बात चार घंटे बात हर चार घंटे में वह बात बद लेगी तो मैं लेकिन हम लोगों को सबको एक बार इस पर बहुत ही गंभीरता से इन तमाम मसलों पर विचार करना चाहिए और कैसे समाज में एक सुरक्षा का ढाचा बिक्सीत हो यह हम को इसके बारे में अपना अपनी जो सिर्जन छंता है यानि क्रियेटिविटी जो है उसको कैसे हम लगाएं यह मुझे आपसे आपके माधिम से यह लोगों से अपील कर गी तो आप फ्रीडम एक्स्प्रेस पर आई योगिता जी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद क्योंकि समय की वाद्यता होती है और सवाल सिलेक्टेड होते हैं तो फ्रीडम एक्सप्रेस पर आने का आपका बहुत-बहुत धन्यवाद और अनिल चमरिया जी आपका भी फ्रीड आप की ही मदद से चलने वाला मीडिया संस्थान है। इसे सब्सक्राइब करें ताकि हमें लगातार होसला मिलता रहे और हम आपके लिए इसी तरीके से जो नए इशूस हैं और जो समाजिक जो सवाल हैं वो आपके सामने ले करके आते रहें। फिलहाल इस चर्चा में दीजि नमस्कार